Hello foodies, how are you all? Welcome back to my new cooking vlog. Friends, कल मैं मार्केट गई थी तो वहाँ पे मैंने बहुत अच्छे अच्छे आंवले देखे, तो मैं उन्हें लेके आ गई क्योंकि आंवले बहुत ही अच्छे होते हैं सेहत के लिए, हमारी आइज़ के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए। मतलब ऑल ओवर अगर बात करें तो ये ऐसी चीज़ है जिसकी अगर हम अच्छाई करना शुरू करेंगे तो पूरी किताब लिखी जाएगी। तो यहाँ पे मैंने पूरी किताब तो नहीं लिखनी है, फ़िलहाल मैं आज सोच रही हूँ आज इसका मैं मुरब्बे बनाऊँगी। amla ka murabba खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि इस तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए ला सकूँ। तो चलिए आंवलों को अच्छे से वॉश कर लेते हैं, बिल्कुल भी डस्ट नहीं रह जानी चाहिए इसके ऊपर। और आज का जो ये मुरब्बा है वो मैं चीनी में बिल्कुल भी नहीं बनाने वाली हूँ क्योंकि इसमें चीनी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जाती है तो साउंड सो अनहेल्दी, सो इसलिए आज चीनी अवॉइड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे स्टीम कर लेंगे। मैंने स्टीमर लिया है यहाँ पे, उसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। पानी को गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। पानी गर्म हो चुका है तो चलिए अब जो हमारे आंवला है उन्हें हम स्टीम कर लेंगे। उन्हें बहुत ज़्यादा ओवर स्टीम नहीं करना है हमें, बस हल्का सा स्टीम कर लेंगे, जैसे हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे बस उसके बाद ही हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे क्योंकि हमें इन्हें आगे भी पकाना है। तो ओवर कुक बिल्कुल भी मत कीजिएगा, जैसे ये खुलने नहीं चाहिए बिल्कुल भी, ओवर कुक हो जाएंगे वो। तो सारे के सारे मैं इसके अंदर ही प्लेस कर दूँगी अच्छे से और इन्हें मैं मीडियम टू लो फ्लेम पे आठ से दस मिनट के लिए कुक करूँगी। बहुत झटपट वाली रेसिपी है, बहुत ज़्यादा तामझाम भी नहीं है इसमें, बहुत ही इजी इंग्रेडिएंट से बन के ये रेडी हो जाता है और सेहत के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। तो इसे ज़रूर आपको अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए क्योंकि आंवले से सिर्फ मुरब्बा ही नहीं बनता है और भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, आप चाहो तो वो बना सकते हो। देखिए बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट पड़ा है ये। तो चलिए गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, साइड में रख देंगे इसे। तो चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोसेस में। अभी मैं एक इसके ऊपर कढ़ाई चढ़ा दूँगी। कढ़ाई के अंदर मैं पानी ऐड कर दूँगी। पानी यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी ऐड करा है यहाँ पे।
बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। इसके बाद मैंने गुड़ को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। एक किलो आंवला है तो यहाँ पे 600 ग्राम मैंने गुड़ लिया है, क्योंकि हमने पूरी क्वांटिटी करनी है। 400 ग्राम हम इसमें शहद ऐड करेंगे। शहद और आंवले का कॉम्बिनेशन तो सुपर कॉम्बिनेशन है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो आज हम जो आंवला है वो इसी तरीके से बनाएंगे। तो गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देंगे पानी के अंदर। हमारा गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट हो चुका है पानी में। अब इसे थोड़ी देर और कुक होने देंगे, मतलब पाँच मिनट तक हम इसे उबलने देंगे ऐसे ही। तब तक जो हमारे आंवला है उन्हें हम प्रिक कर लेते हैं। उसके लिए मैंने फॉक का यूज़ किया है। इस तरीके से जगह जगह से हम इसको प्रिक कर लेंगे। इससे जो हमारी चाशनी है वो इसके अंदर तक एकदम चली जाएगी और ये बहुत ही जूसी और टेस्टी बनेंगे। जब फॉक आप इसके अंदर ऐड कर रहे हो ना, तो आप ध्यान देना कि बिल्कुल उसकी गुठली तक जाना चाहिए। तो चलिए सारे में मैंने कर लिया था, इसके अंदर ऐड कर देते हैं गुड़ के अंदर। अगर आपको गुड़ का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे इसे मिश्री से भी बना सकते हो। मिश्री में भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं। चीनी में तो थोड़ा अवॉइड ही कीजिएगा, क्योंकि चीनी इतनी अच्छी नहीं होती है सेहत के लिए। आंवलों को चाशनी में डालने के बाद अच्छे से मूव कर देंगे इन्हें। ये देखिए इस वक्त इसका कलर कैसा है। जब तक ये चाशनी में कुक होंगे तो इनका कलर भी गुड़ जैसा ही हो जाएगा। तब आप समझ जाइएगा कि ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। और हमने ये चाशनी जो है पूरी की पूरी इसके अंदर सुखानी है। थोड़ी देर के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा इलायची पाउडर। हाफ़ टी स्पून के अराउंड मैंने यहाँ पे लिया है इलायची पाउडर। इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हो चाशनी का कलर भी चेंज होता जा रहा है, डार्क होती जा रही है और हमारे आंवले भी डार्क होते जा रहे हैं। इसे कुक होने में कम से कम बीस से पच्चीस मिनट लग जाएंगे। देखिए चाशनी गाढ़ी होती जा रही है और इसे इसी तरीके से छोड़ना नहीं है, बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। देखिए जो हमारे आंवले हैं उनका कलर भी चेंज हो रहा है और चाशनी भी कम होती जा रही है। ये देखिए अब इसी तरीके से थोड़ी देर हम इसे और कुक कर लेंगे ढक के। अगेन पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं फिर से। देखिए हमारी चाशनी अच्छे से सूख चुकी है। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं सुखाना है क्योंकि हम इसे अभी ओवरनाइट छोड़ेंगे। नेक्स्ट मॉर्निंग जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा और ये पूरी तरह से चाशनी अब्जॉर्ब कर लेंगे, फिर हम इसके अंदर शहद ऐड करेंगे। शहद अभी इसके अंदर नहीं जाएगा। और शहद के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन होता है आप कहीं पढ़ के भी देख सकते हो। शहद और आंवला सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए ओवरनाइट छोड़ा है हमने इसे।
छः घंटे बाद हम इसे कांच की बरनी में भर लेंगे। कांच में इसलिए भरना ज़रूरी है क्योंकि इससे इसकी जो लाइफ है वो ज़्यादा लॉन्ग हो जाती है, ज़्यादा टाइम तक ये टिके रहेंगे, अच्छे बने रहेंगे। तो चलिए इसको भी इसके अंदर फिल कर लेते हैं, ऊपर तक फिल करेंगे, फिर इसके अंदर ही हम शहद ऐड करेंगे। शहद कढ़ाई में ही मत ऐड कर दीजिएगा, नहीं तो इसे इसके अंदर फिल करने में मुश्किल होगी, क्योंकि ये चाशनी भी चिपचिपी है और शहद भी थोड़ा चिपचिपा होता है। तो इस वजह से पहले हम इसे कांच के डब्बों में भरेंगे, उसके बाद हम इसके अंदर शहद ऐड करेंगे। अब बारी आती है शहद की। शहद इसके अंदर फिल कर लेंगे, ऊपर तक शहद जाएगा इसके अंदर। दोनों बर्नियों में अच्छे से भर लेंगे और सुबह शाम एक एक आंवला खाएंगे। ये सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको amla ka murabba पसंद नहीं है या amla ka murabba खा के बोर हो गए हो तो आप आंवले की बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। आंवले की कैंडी बनती है, आंवले का गटागट बनता है, बहुत सी चीज़ें बनती हैं। आप उसे अब ज़रूर अपनी डाइट में शामिल कीजिएगा क्योंकि आंवला is very beneficial for us. तो चलिए मैंने दोनों बर्नियाँ भर ली हैं आंवले से। मैं आपको एक दिखा देती हूँ। देखिए कितने जूसी बने हैं हमारे जो आंवले हैं, इसके अंदर तक एकदम शहद चला गया है, ये देखिए, और बिल्कुल सॉफ्ट बने हैं खाने में, ये बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो चलिए आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then.